जय Hind, welcome back to Vijaypath Education online paid classes. आप सभी का प्रारंभ बैच में स्वागत है। हमारी ऑनलाइन पेड क्लासेस में आज हम परसेंटेज के टॉपिक को फिर से एक बार कंटिन्यू करेंगे, जिसमें हमने कुछ परसेंटेज के टाइप को कवर कर लिया था। आज जो है अभी इलेक्शन बेस्ड क्वेश्चन हमारे जो रहेंगे परसेंटेज के चैप्टर में, उनको हम कवर करने वाले हैं। सो जल्दी से आप सारे साथी हमारे साथ जुड़ जाएँ और स्टार्ट करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को। चुनाव पर आधारित प्रश्न जो है परसेंटेज के चैप्टर में जो हमारे बनते हैं उनको आज हम कवर करेंगे। इलेक्शन बेस्ड क्वेश्चन, यहाँ पे सबसे अच्छी बात आपको क्या रहेगी कि जितने भी क्वेश्चन है आपके वो सारे के सारे आपको टाइप बाय टाइप जो है वो आपको करवाए जाएँगे, ताकि आपकी तैयारी में जो है वो कोई भी कमी ना रह पाए। क्योंकि जो आपकी डिफरेंट क्लासेस होती हैं, जैसे कि अगर मैं मैथ की ही बात करूंगा तो उसमें कई बार क्या होता है कि जब भी हम परसेंटेज का कोई टॉपिक स्टार्ट करते हैं तो उसमें जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे के सारे मिक्स हो जाते हैं, तो आपको कई बार कंफ्यूजन होती है। लेकिन सबसे अच्छी बात क्या है पेड क्लासेस की कि आपको यहाँ पे टाइप बाय टाइप क्वेश्चन जो है वो आपको देखने को मिलेंगे। तो पांचवा टाइप हमारा ये रहेगा इलेक्शन बेस्ड क्वेश्चन। इनको स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन मैं आपको आराम से समझाऊंगा और उसके बाद वन बाय वन आप इसको थोड़े स्पीड के साथ जो है इसको हम कवर अप करेंगे। पहला प्रश्न है हमारा, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, जीतने वाले उम्मीदवार को कुल मतों का पैंसठ प्रतिशत क्या हुआ, मत प्राप्त हुआ, मतलब उसे 65% वोट जो है वो मिले और वो 900 वोटों से क्या हो गया, जीत गया। तो दो उम्मीदवार थे, यहां पे हम बात करते हैं दो उम्मीदवार, ये कोई एक वोट हुआ, इलेक्शन हुआ, वोट हुए, एक जो है उसको क्या मिल गई, उसको मिल गई जीत, तो दूसरा क्या हो जाएगा, हार जाएगा। अब जीतने वाले उम्मीदवार को कितने मिले हैं, पैंसठ प्रतिशत वोट उसको मिले हैं। तो यहाँ पे जब भी प्रतिशत की बात की जाती है उसको हम कंपेयर करते हैं सौ से, तो इसको अगर पैंसठ प्रतिशत यहाँ पे जीतने वाले को मिले कितने, पैंसठ प्रतिशत वोट जीतने वाले को मिले, तो हारने वाले को कितने मिले होंगे, तो हारने वाले को सौ से आप कम कर दीजिए, हारने वाले को कितने मिल गए, पैंतीस प्रतिशत वोट मिल गई। उसके बाद बोला है कि वे नौ सौ मतों से क्या हो गया, जीत गया। अब ये जो जीतने वाला बंदा है, आदमी है, ये कितने वोटों से जीता है, नौ सौ वोटों से जीता है। जब भी आपके पास प्रश्न हार, जीत, उसके बाद पास, फेल, कम, अधिक या ज्यादा या कमी या वृद्धि का प्रश्न आएगा तो हर बार आपको क्या निकालना है, अंतर निकालना है। जब भी हार जीत पास फेल कम अधिक का कोई भी प्रश्न आपके पास आता है किसी भी चैप्टर का, आपको क्या निकालना है, उनका डिफरेंस निकालना है, अंतर निकालना है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में जब हम देखेंगे कितने वोटों से जीता है, 900 वोटों से जीता है। वोटों के अकॉर्डिंग जीता है कितने से, 900 से, लेकिन प्रतिशत के अकॉर्डिंग कितने से जीता है, इसके पैंतीस प्रतिशत हैं और दूसरे के 65 परसेंट है। तो कितने का गैप है? यहाँ पर कितने का गैप है? 30 प्रतिशत का गैप है। अगर परसेंटेज की बात करूँ तो 30 प्रतिशत वोटों से जीता है और वोटों की बात करूँ, उनकी संख्या की बात करूँ तो 900 वोटों से जीता है। दोनों को कंपेयर कर दिया, एक परसेंट की वैल्यू हमने यहाँ से निकाली, कितनी आ जाएगी? नौ सौ बटा तीस। हमें क्वेश्चन में जो भी लास्ट में पूछा होगा उसी से मल्टीप्लाई करना होता है। लास्ट में पूछा है कि मतदाताओं के नाम दर्ज कितने हैं, मतलब कि कुल वोट कितने थे, तो वोट टोटल कितने हैं? हंड्रेड। तो हंड्रेड से इसको क्या कर देंगे? मल्टीप्लाई कर देंगे। यदि मेरे से पूछा होता जीतने वाले को कितने मिले हैं, तो जीतने वाले को मिले हैं पैंसठ प्रतिशत, तो यहाँ पे हंड्रेड की जगह पैंसठ से गुणा करना था। हारने वाले के पूछे होते तो पैंतीस से गुणा करना था। तो एक जीरो से एक जीरो, तीन से मेरा नब्बे कट जाएगा, तीस आ गया और दो जीरो और लगी, तो इसका मतलब टोटल वोट कितने हैं? टोटल वोट हैं तीन हजार। जल्दी से अगला क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे, इसी टाइप का है हमारा। किसी चुनाव में ए और बी दो उम्मीदवार थे, प्रत्याशी थे। ए ने 45 मत प्राप्त किए और वह चुनाव हार गया। अब देखिए हंड्रेड की टोटल हम बात करते हैं, एक क्या होगा? एक होगा जीतने वाला और दूसरा होगा हारने वाला। तो जिसको 50 से ज्यादा वोट मिलेंगे, 50 प्रतिशत से ज्यादा वोट मिलेंगे, उसको जीत मिलेगी और दूसरे को हार मिलेगी। तो ए ए वाला जो पर्सन है उसको कितने मिले? 45 मिले। इसका मतलब वो क्या हो गया? हार गया। तो जीतने वाले को कितने मिले होंगे? 100 में से जीतने वाले को मिले होंगे 55 परसेंट। जीतने वाले को टोटल 55 परसेंट यहाँ पर मिल गई। अब आगे क्वेश्चन में बोला गया कितने वोटों से हारा है? हजार वोटों से हारा है। अगर वोटों की संख्या की बात करें तो हजार वोटों से हारा है, लेकिन प्रतिशत के अकॉर्डिंग बात करें तो कितने वोटों से हारा है? एक को 55 नंबर आए, दूसरे को 45 नंबर आए, तो कितने की कमी हो गई? कितने की कमी हुई? दस परसेंट की कमी हो गई। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दस परसेंट वोटों से हारा और नंबरों के अकॉर्डिंग हजार वोटों से हारा, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी? हजार और बटे में कितना आ गया? दस। आगे क्या पूछा है? टोटल कुल मतदाताओं की संख्या, तो टोटल अपने आप में कितने हैं? हंड्रेड हैं, इसलिए हंड्रेड से क्या करेंगे? गुणा कर देंगे। एक जीरो से एक जीरो, हजार को दस से गुणा करेंगे तो टोटल वोट कितने आ गए हमारे पास? दस हजार वोट आ गए। आई होप आपको यहाँ तक ये क्वेश्चन जो है वो क्लियर हुआ है। हमारे इलेक्शन बेस्ड क्वेश्चन जो है वो हमने स्टार्ट किए हैं, आप इनको वन बाय वन हमारे साथ करते चलें ताकि आपकी प्रैक्टिस में जो है कोई कमी ना रह जाए। बल्क में आपको क्वेश्चन यहाँ पे प्रोवाइड करवाए गए हैं ताकि आपकी जो प्रैक्टिस है किसी भी एक क्वेश्चन के लिए वो आपकी रिपीटेड फॉर्म में जो है वो बार बार होती रहे, क्वेश्चन आप भूले नहीं, ज्यादा प्रैक्टिस के लिए आपको यहाँ पर क्वेश्चन मिलने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है हमारे पास, एक चुनाव में तीन उम्मीदवार ने भाग लिया और जीतने वाले को पैंतालीस प्रतिशत वोट मिले। अब इस बार कितने उम्मीदवार हो गए? तीन उम्मीदवार हो गए, ठीक है जी। अब यहाँ पे क्या हो गया, एक इलेक्शन हुआ, वोट हुए और तीन उम्मीदवार आ गए। इसमें से एक कोई जीता होगा और बाकी दो हारे होंगे। तो ए बी सी पर्सन हम यहाँ पे लिख लेते हैं, ए है, ये बी है कोई और एक ये सी है। जीतने वाले को कितने मिले? पैंतालीस मिले, ठीक है जी। यहाँ पे लिख लिया पैंतालीस प्रतिशत और ये क्या हो गया, जीत गया। और बाकी दोनों जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, हारे होंगे। अब तीसरे स्थान पर जो रहा है उसको कितने मिले हैं? पच्चीस प्रतिशत मिले हैं। तो तीसरे वाले को कितने मिल गए? पच्चीस प्रतिशत मिले। ये क्वेश्चन में गिवन है। अब प्रतिशत अपने आप में, टोटल वोट अपने आप में कितने होते हैं? हंड्रेड परसेंट होते हैं। अगर जीतने वाले को पैंतालीस प्रतिशत मिले, दूसरा कोई पर्सन है उसको पच्चीस मिले, तो बाकी कितने बचे? सौ से आप उनको कम कर दें, पैंतालीस और आपके पास पच्चीस जो है सौ से आपने कम कर दिया तो आपके पास कितने बचे?
आपके पास टोटल बच गए तीस प्रतिशत तीस प्रतिशत, क्योंकि पैंतालीस और पच्चीस कितने हो जाएँगे आपके पास? ये हो जाएँगे सत्तर सत्तर और तीस कितने हो गए टोटल सौ। तो जीतने वाले को पैंतालीस, जो बी पर्सन है उसको तीस और सी वाले को पच्चीस परसेंट मिले। अब क्वेश्चन में बोला गया, उम्मीदवार दूसरे स्थान पर जो रहा है, दूसरे स्थान पर रहने वाला उम्मीदवार पैंतालीस सौ मतों से चुनाव हारा है। ये जो दूसरे वाला दूसरे वाला जो पर्सन है, कितने वोटों से हारा है? पैंतालीस सौ वोटों से हारा है। अब हारे, हारेगा किससे? जीतने वाले से हारे होगा। मतलब कि यहाँ पे जो गैप दिया गया है, वो कितने का गैप है? पैंतालीस सौ वोटों का गैप है। लेकिन ये नंबरों की बात की गई है, यहाँ पे वोटों की बात की गई है, परसेंटेज के अकॉर्डिंग कितने से हारा है? तो आप यहाँ पे चेक करें, परसेंटेज के अकॉर्डिंग कितने का गैप है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया, हार, जीत, पास, फेल, कम, अधिक, ये कमी या वृद्धि वाले जब भी कोई प्रश्न आते हैं, हर बार आपको क्या निकालना है? हर बार आपको डिफरेंस ही निकालना है, हर बार डिफरेंस निकालना है। तो यहाँ पे कितने का गैप आएगा आपके पास? पैंतालीस में से तीस चले गए, तो इसका मतलब पंद्रह प्रतिशत की वैल्यू गिवन है, पैंतालीस सौ, एक प्रतिशत की वैल्यू आप निकालेंगे तो आपके पास आएगा पैंतालीस सौ, नीचे आ जाएगा पंद्रह। और आगे बोला है कुल कितने मतदाता थे, तो कुल के लिए क्या करेंगे आप, मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से, पंद्रह से पैंतालीस कट जाएगा तीन बार, तीन सौ और दो जीरो और लगी, तो इसका मतलब है टोटल तीस हजार वोट जो थे वो उस गाँव के थे। टोटल मत कितने थे? तीस हजार थे। अगला प्रश्न है, जल्दी से इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करिए। आ, किसी त्रिपक्षीय चुनाव में, मतलब कि कितने आदमी थे? तीन आदमी थे, तीन आदमी थे। फिर से हमने टेबल बना लिया एक, तीन आदमी थे, ए बी और सी, ए बी और सी। एक इलेक्शन हुआ, ए को कुल मतों का दस प्रतिशत प्राप्त हुआ, ए को कितने मिले? दस प्रतिशत मिले। बी को जो है और तीसरे स्थान पर रहा, ठीक है, ए को, ए को जो है वो दस प्रतिशत मिल गए, इसका मतलब तीसरे स्थान पर रहा, इसका मतलब ये क्या हुआ, हार गया, जीतने वाला ये नहीं है। उसके बाद क्वेश्चन में बोला बी को अड़तालीस प्रतिशत मत मिले, अब जो बी है उसको कितने मिल गए? अड़तालीस प्रतिशत मत मिले, ठीक है, बी को अड़तालीस मिले, ए को दस मिले, तो जो तीसरा वाला व्यक्ति बचा है उसको कितने मिलेंगे? यहाँ से आप चेक करिए, अड़तालीस और दस कितने हो गए? अट्ठावन। टोटल वोट कितने होते हैं अपने आप में? हंड्रेड, तो बचे कितने? बयालीस प्रतिशत बच गए। तो बयालीस प्रतिशत हमारे पास यहाँ पे जो सी वाला पर्सन है उसके वोट आगे बयालीस प्रतिशत, ये दूसरे नंबर पे रहा है। आप देख सकते हैं जिसके सबसे ज्यादा मार्क मार्क्स हैं वो जीत जाएगा, जिस उससे कम होंगे वो हार जाएगा। आगे बोला गया कि जिसको 48 प्रतिशत वोट मिले हैं वह 1200 वोटों से जीता है। अब हार और जीत किसके बीच में होती है? ज्यादातर दो परसेंट के बीच में होती है, पहले स्थान वाले के और दूसरे स्थान वाले के। तो इसके ज्यादा हैं और इसके कम हैं। बी और सी में मुकाबला था, कितने वोटों से जीता? 1200 वोटों से जीता। हार जीत पास फेल, ये फिर से अंतर को बताएँगे। 1200 वोटों से जीतने की बात बोली गई, तो वोटों के अकॉर्डिंग 1200 का गैप है, और जब आप परसेंटेज के अकॉर्डिंग गैप करेंगे तो कितने परसेंट का गैप है? छह परसेंट का गैप है। तो मैं यहाँ पे बोलूँगा परसेंटेज के अकॉर्डिंग छह परसेंट से जीता है वो पर्सन, और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितने वोटों से जीता है? बारह सौ वोटों से जीता है। तो एक परसेंट की वैल्यू आ जाएगी बारह सौ और डिवाइड बाय सिक्स। आपको बोला है कुल कितने मतदाता थे, इसका मतलब गुणा किससे करना है? सौ से। तो छह से बारह कटेगा दो बार, नीचे आ गया दो सौ और दो जीरो और थी, तो टोटल वोट कितने थे वहां के? बीस हजार जो थे वो टोटल वोट के वहां पे रहे थे। अगला प्रश्न है।
एक चुनाव में बीस प्रतिशत मत अवैध घोषित हो गए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका। इसमें जो हमारे इनवैलिड वोट होते हैं, उनसे रिलेटेड ये क्वेश्चन डाला गया है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू को देखते हुए। और अब जो भी आपके एग्जाम होने वाले हैं, ज़्यादातर ऑनलाइन आपके एग्जाम हैं, तो आप थोड़ी सी मेहनत करिए, प्रैक्टिस करिए और स्पीड बनाइए ताकि जल्दी से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। एक चुनाव में बीस प्रतिशत मत क्या हो गए, अवैध हो गए, तो बचे कितने फिर हमारे पास अस्सी बचेंगे। टोटल वोट कितने होते हैं, हंड्रेड परसेंट होते हैं। अब यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ कि बीस परसेंट क्या हो गए हमारे वोट सारे के सारे खराब हो गए। मतलब कि उन्होंने वोट तो किया था लेकिन स्टैंप किसी ने गलत लगा दी, किसी ने दूसरी जगह लगा दी, दो तीन जगह वहां पे लगा दी, तो इसका मतलब ये वोट हमारा कैंसिल आउट हो गया। तो फिर फैसला कितने में होगा, जो वोट हमारे पास बचे हैं, वैलिड वोट हैं, फैसला उनमें होगा, अस्सी परसेंटों में मुकाबला होगा। अब इसमें से दो उम्मीदवार थे, एक था करीम और दूसरा था रावत। ठीक है, अस्सी वाले में फैसला किया गया, एक था कौन, करीम और दूसरा था रावत। रावत वैध मतों का 40 प्रतिशत मत उसने प्राप्त किया। उसने कितने प्राप्त किए, 40। मतलब कि टोटल 80 अगर वोट हैं तो 80 का 40 प्रतिशत कितने, किसने लिया, रावत ने लिया। तो अभी हम लेके चलते हैं, इसने ले लिया 40 प्रतिशत, तो 100 से करीम को कितना मिला होगा, करीम को मिला होगा 60 प्रतिशत। यहाँ पे हमारा ये चीज हमने लिख ली। आगे बोला है ज्ञात कीजिए कि कितने मतदाताओं ने अपने मतों का प्रयोग किया है। तो कितने मतदाता हैं जिन्होंने अपना वोट दिया है, मतलब कि 80 परसेंट की वैल्यू जो है वो आपसे यहाँ पर पूछी गई है। आप यहाँ पे क्या करें, हार जीत में अंतर आप कैलकुलेट करें, कितने का अंतर है यहाँ पर आपके पास मिल गया बीस प्रतिशत का अंतर आपके पास यहाँ पर मिल गया, बीस परसेंट से वो जीता है। अब टोटल वोट का आप क्या निकाल सकते हैं, बीस परसेंट आप निकाल सकते हैं, तो आपके पास वैल्यू जो है वो यहाँ पर आ जाएगी। तो टोटल वोट कितने थे, अस्सी परसेंट थे। ठीक है, कुल वोट आपके पास आ गए, कुल वोट आ गए आपके पास। इसका आपने क्या किया, अस्सी परसेंट का बीस परसेंट आपने निकालना है, अस्सी परसेंट कुल वोटों का, और उसके बाद बीस परसेंट क्यों निकाला, क्योंकि हमें बोला गया था कितने वोटों का गैप है, सोलह सौ वोटों का गैप है, उतने से वो हारा है, तो यहां से या हमने लिख दिया सोलह सौ। इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, आंसर हमारे पास आ जाएगा। तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट होगी हमारी, ये बचा सोलह सौ और उस तरफ जाएगा सौ तो ऊपर चला जाएगा, और आठ को दो से गुणा करेंगे तो सोलह, सोलह से सोलह कट गया, एक जीरो जीरो और दो जीरो और लगी, तो इसका मतलब टोटल वोट कितने थे हमारे पास, टोटल वोट थे दस हजार। तो I hope आपको यहाँ तक क्वेश्चन जो है वो समझ में आए हैं। इलेक्शन वाले क्वेश्चन को हमने कवर अप किया। आगे जो है परसेंटेज में जो हमारे मिक्सचर वाले क्वेश्चन रहते हैं, मिश्रण वाले प्रश्न रहते हैं, उनको भी हम कवर करेंगे यहाँ पर। तो टाइप सिक्स की हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। पंद्रह लीटर घोल में यहाँ पे सोल्यूशन आएगा, घोल घोल आएगा पंद्रह लीटर घोल में चालीस प्रतिशत क्या है, चीनी है। इसमें तीन लीटर पानी और मिला दिया गया तो नए घोल में चीनी का प्रतिशत आपको निकालना है। क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग है, ये आपका परसेंटेज के चैप्टर में भी पूछा जाता है और साथ में आपका मिश्रण के चैप्टर में जो एलिगेशन मिक्सचर का चैप्टर है उसमें भी आपका ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आप ये देखिए कि टोटल घोल कितना है, एक बाल्टी है आपके पास, उसमें टोटल घोल कितना है, पंद्रह लीटर है। बिल्कुल बेसिक मेथड से आपको सिखाऊंगा। इस घोल में चालीस परसेंट क्या है, चीनी है, तो पंद्रह का आप क्या निकाल लीजिए, टोटल पंद्रह लीटर का आप चालीस परसेंट आप निकाल लीजिए, कितना जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट गई, ये दो से दो बार, ये पांच बार, पांच से पंद्रह कटा तीन बार, तीन को दो से गुणा किया छह। इसका मतलब है कि जब एक बाल्टी में पंद्रह लीटर कोई चीज है तो उसमें छह लीटर क्या है, ये छह लीटर आप बोल सकते हैं, छह केजी आप बोल सकते हैं, इसमें क्या है, शुगर है, चीनी है। छह लीटर क्या आ गया, चीनी है। तो बाकी जो बचा होगा वो क्या, वो क्या बचा है, पानी बचा है। तो अगर छह लीटर चीनी है तो बाकी कितना बच गया, तो बाकी हमारे पास बचेगा नौ लीटर। तो नौ लीटर क्या आ गया, पानी आ गया। ये हमने बिल्कुल अभी बेसिक वाला पोर्शन कवर किया। पंद्रह लीटर टोटल घोल है, पंद्रह का चालीस प्रतिशत हमने निकाला, वो चीनी आ गई छह लीटर, और बाकी जो बच गया पंद्रह में से वो नौ लीटर क्या आ गया, पानी आ गया। अब इसमें क्या किया, तीन लीटर पानी और मिलाया गया। अब सिर्फ पानी मिलाया ना कि चीनी मिलाई, तो सिर्फ पानी की जगह आप तीन लीटर और मिला देंगे। अब पानी कितना हो गया आपके पास, पानी हो गया बारह लीटर। तो घोल में भी क्या होगी, वृद्धि होगी। चीनी तो छह ही रही, लेकिन पानी तीन और बढ़ा दिया तो पंद्रह, तो पंद्रह और तीन कितना आ जाएगा हमारे पास, पंद्रह और तीन अठारह। अब जो घोल है वो कितने लीटर का हो गया, अठारह लीटर का घोल हमारे पास हो गया। टोटल घोल कितने का, अठारह लीटर का। उसमें से बोला है हमें चीनी का प्रतिशत निकालना है। चीनी एक्चुअल में है कितनी, चीनी है छह लीटर, कितने में से, अठारह लीटर में से। प्रतिशत के लिए बोला है तो गुणा किससे करेंगे, सौ से। छह से अठारह कटेगा तीन बार, सौ बटा तीन का मतलब होता है तैतीस पॉइंट तीन तीन प्रतिशत। तो इतने प्रतिशत क्या हो जाएगी वहां पर, चीनी हो जाएगी। अगला प्रश्न है, बालू और लोहे के दस किलोग्राम मिश्रण में बीस प्रतिशत लोहा है, ठीक है। तो एक कोई मिक्सचर है, ये मिक्सचर है कितने किलो का है, दस किलो का है, ठीक है। इसमें रेत है और साथ में क्या है, लोहा है, ठीक है। बालू है यानी कि रेत है और साथ में है लोहा। क्या बोला गया है कि दस किलो में बीस प्रतिशत क्या है, लोहा है। तो दस किलो का आप क्या निकाल लीजिए, बीस प्रतिशत निकाल लीजिए, वो आपके पास लोहे की वैल्यू आ जाएगी। दो जीरो से दो जीरो कट गया तो लोहा कितना किलो आ गया, दो किलो आ गया। तो बाकी बचा कितना, टोटल घोल जो है हमारे पास मिक्सचर है दस केजी, तो बचा कितना, आठ केजी जो है वो क्या आ गई, रेत आ गई। यहां तक क्लियर आप सभी को। उसके बाद बोला गया उसमें कितना बालू और मिलाया जाए कि लोहा कितना हो जाएगा, दस प्रतिशत हो जाएगा। मतलब कि लोहे की परसेंटेज को बढ़ाना है तो उसमें क्या ऐड करना है हमें, हमें बालू जो है उसमें क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। तो हम ऐसा मान के चल सकते हैं कि एक्स वैल्यू जो है वो किसकी हमने ऐड की, रेत की वहां पे ऐड कर दी, ठीक है। तो यहां पर इसको रेशो में हम लेके जा सकते हैं। हमने यहां पर क्या किया, एक्स वैल्यू को जो है वो क्या किया, ऐड किया। एक्स वैल्यू हमें रेत की ऐड करनी है, तो पहले कितनी थी, आठ थी। आठ में हमने क्या कर दिया, एक्स मिला दिया। आठ में क्या कर दिया हमने, एक्स वैल्यू जो है वो किसकी मिला दी, रेत मिला दी, एक्स्ट्रा मिला दी। अब लोहा है कितना, लोहा तो एज इट इज ही है दो किलो। अब बोला गया कि परसेंटेज कितनी हो जाएगी, प्रतिशत कितना हो जाएगा हमारे पास, वो होना चाहिए दस प्रतिशत हो जाए। अब कितना हो जाएगा, दस प्रतिशत हो जाए। तो हमें क्या लिखना है यहाँ पर, नौ ऊपर आएगा और एक नीचे आ जाएगा। दस प्रतिशत की बात बोली गई है यहाँ पर। इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो आंसर जो है वो हम यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। मल्टीप्लाई करिए आप यहाँ पे क्या आ जाएगा, एट प्लस के एक्स, नौ को दो से किया अठारह, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, अठारह माइनस आठ। तो इसका मतलब है दस किलो उसमें रेत और ऐड करनी पड़ेगी, तब उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, दस प्रतिशत हमारी क्या आ जाएगी वहां पर, जो लोहा है वो कितना परसेंट आ जाएगा, दस प्रतिशत आ जाएगी, जब उसमें दस प्रतिशत रेत जो है हम उसमें ऐड करेंगे।
अगला प्रश्न है हमारा, इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करिए। अल्कोहल और पानी के 40 लीटर मिलियन बिलियन में 25 प्रतिशत अल्कोहल है, उसमें अल्कोहल कितने लीटर कम डाला गया होता ताकि वह 20 प्रतिशत ही होता। ये भी फिर से हमारे पास उसी टाइप का क्वेश्चन है। एक बाउल है, कोई बास्केट है, उसमें 40 लीटर क्या है टोटल घोल है, और उसमें एक है अल्कोहल और साथ में क्या है पानी, साथ में है वाटर। 25 परसेंट क्या है अल्कोहल है, तो 40 का क्या निकाल लिया मैंने, 25 परसेंट निकाल लिया, 25 बटा सौ, पच्चीस से चार बार, चार से 40 कटा कितना आ गया 10। इसका मतलब है अल्कोहल कितना है उसमें, अल्कोहल आ जाएगा 10 लीटर, तो 30 लीटर क्या बच गया, पानी बच गया। यहाँ तक आप सभी को क्लियर है, पानी कितना बच गया, 30 लीटर हमारे पास बच गया। अब हमें क्या बोला गया, अल्कोहल कितना कम डाला गया होता। अब अल्कोहल को क्या करना है, कम करना है, ताकि कितना परसेंट हो जाता, 20 परसेंट हो जाता। ये हमें यहाँ पर बोला गया है, तो 20 परसेंट हमें कम करना है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, 10 एज इट इज लिखेंगे। अब अल्कोहल में कमी करनी है तो इसको माइनस एक्स कर दिया, और नीचे क्या रहेगा हमारे पास, सिर्फ और सिर्फ पानी रहेगा 30। अब 20 की वैल्यू हमें यहाँ पे लिखनी है, 20 परसेंट हमने क्या करना है, कम करना है। तो 20 की वैल्यू जब हम कम करेंगे तो नीचे आ जाएगा, इस कम किया 80 और 20। जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था हमने, 10 वाली वैल्यू हमने लिखी थी, तो एक जो है वो हम 9 लिखेंगे और एक हम एक लिखेंगे। टोटल 10 वैल्यू हमें यहाँ पे पहुंचानी थी, तो वैसे ही इसमें भी हम 100 के ऊपर वैल्यू पहुंचाएंगे, 20 ऊपर आ गया, 80 हमारे पास नीचे आ गया। अल्कोहल के लिए 20 आ गया और पानी के लिए क्या आ गया, 80 आ गया। ठीक है, अगर अल्कोहल जो है वो 20 परसेंट करना हमें, अल्कोहल अगर 20 करना है तो फिर पानी ऑटोमेटिकली कितना बन जाएगा, 80 बन जाएगा। 80 को इससे गुणा करें कितना जाएगा, 800 माइनस के अस्सी एक्स बराबर है 30 को 20 से किया कितना आ गया, 600। अब यहाँ पे अस्सी एक्स उस तरफ चला जाएगा, 800 में से 600 चला जाएगा और बराबर के अस्सी एक्स, तो ये मेरे पास बच गया 200, 200 और नीचे आ गया 80। कैलकुलेशन आप करें साथ साथ में, 0 से 0 कैंसिल आउट हो गया और 8 से ये 2 से 4 से आप काट दीजिए दो बार, 4 से काटेंगे 5 बार, पाँच बटा दो का मतलब होता है ढाई लीटर, दो पॉइंट पाँच लीटर। ये इस क्वेश्चन का क्या होगा, सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है मिश्रण पर आधारित, दो धातुओं के 25 ग्राम मिश्रण में 40 प्रतिशत पहली धातु है। ठीक है, एक कोई धातु का मिक्सचर है, मिश्रण है, यहाँ पर 25 ग्राम टोटल कितना है, 25 ग्राम है, 25 केजी आप कुछ भी लिख सकते हैं। यहाँ पे 25 ग्राम टोटल मिश्रण है और उसमें दो धातु हैं, एक पहली धातु है और दूसरी दूसरी धातु है, पहली और दूसरी है। पहली धातु जो है वो कितनी है, 40 परसेंट है, तो 25 का आप 40 परसेंट आप निकाल लीजिए, 25 का 40 परसेंट निकाला तो 25 बटा दो आ गया, 25 से कट जाएगा चार बार, चार से 40 कटा कितना आ गया 10। इसका मतलब है 10 ग्राम क्या होगी, पहली धातु होगी, तो फिर बाकी जो 25 से बच गया, 25 टोटल है, 10 हमारी पहली होगी, तो बाकी बचा कितना, बाकी हमारे पास बच गया 15 ग्राम। 15 ग्राम जो है वो दूसरी धातु होगी। अब बोला दूसरी धातु को कितना प्रतिशत कम कर दिया जाए ताकि उसका प्रतिशत कितना हो जाए, पचास हो जाए। अब कमी किसकी करनी है, दूसरी धातु की करनी है। पहली धातु एज इट इज लिखेंगे दस, दूसरी धातु है पंद्रह, इसमें से कुछ कम करना है, एक्स कम किया। अब बोला होनी कितनी चाहिए, होनी चाहिए पचास, इसका मतलब है ये धातु पचास होनी चाहिए। तो खुद में कोई भी वैल्यू हंड्रेड में होती है तो दूसरी वैल्यू कितनी होगी फिर, वो भी पचास होगी। पचास और पचास कितना, सौ। अब क्रिस क्रॉस मल्टीप्लाई आप करें, ये बन जाएगा आपके पास पाँच सौ, और पंद्रह को पाँच से करेंगे, पंद्रह पंजे पिछहत्तर माइनस के पचास एक्स। अब आप इसको क्रिस क्रॉस करें, पचास एक्स आपका यहाँ पे चला जाएगा और पाँच सौ आप इस तरफ ले आएंगे तो ये बनेगा पचास एक्स बराबर है साढ़े सात सौ में से कितना चला जाएगा, पाँच सौ चला जाएगा। साढ़े सात सौ में से कितना चला जाएगा, पाँच सौ चला जाएगा। यहाँ पे मिस्टेक क्या हुई कैलकुलेशन की, हमने कटिंग जो है वो थोड़ी सी लंबी कर दी। यहाँ पर पचास को पचास से हम डायरेक्ट कट करेंगे, पचास को पचास से कट करेंगे, हमारे पास आ जाएगा ये टेन बराबर है फिफ्टीन माइनस के पे है पंद्रह माइनस के एक्स। एक्स को दूसरी तरफ ले जाएंगे और दस को इस तरफ ले आएंगे तो एक्स हो जाएगा प्लस का, तो आ जाएगा पंद्रह माइनस दस, पंद्रह से दस चले गए तो आंसर कितना आ गया, पाँच लीटर या पाँच ग्राम। ग्राम में वैल्यू थी तो पाँच ग्राम क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर होगा। दूसरी धातु को पाँच ग्राम कम करना पड़ेगा ताकि उसका प्रतिशत कितना हो जाएगा, पचास प्रतिशत हो जाएगा। तो मिश्रण पर आधारित हमने सारे के सारे क्वेश्चन कवर अप किए। अब जल्दी से पॉपुलेशन बेस्ड जो हमारे जनसंख्या के ऊपर आधारित प्रश्न होते हैं उनको हम कवर करेंगे। यहाँ पर जल्दी से जल्दी से आप जुड़ें हमारे साथ। ये क्वेश्चन है, किसी नगर की जनसंख्या दस प्रतिशत वार्षिक दर से क्या हो रही है, बढ़ रही है। वर्तमान जनसंख्या कितनी है वहां पर, एक दो तीन और एक लाख है, एक लाख है और तीन सालों के बाद वहां की जनसंख्या कितनी हो जाएगी। तो बड़ा सिंपल सा यहाँ पे क्वेश्चन है। इस टाइम की जनसंख्या जनसंख्या कितनी है, एक लाख है, वो मैंने यहाँ पे लिख दी, एक लाख है। अब जनसंख्या कितनी बढ़ रही है, दस प्रतिशत दर से क्या हो रही है, बढ़ रही है। तो सौ के ऊपर दस बढ़ाएंगे तो कहाँ पे पहुंच गए, एक सौ दस पे पहुंच गए। ये एक साल की वैल्यू आ गई। कितने सालों के लिए बोला है, तीन सालों के लिए दस प्रतिशत ही बढ़ रही है। तो दस प्रतिशत बढ़ने का मतलब है सौ के ऊपर दस बढ़ाया तो एक सौ दस, ये दूसरे साल के लिए और ये हमारे पास तीसरे साल के लिए। कटिंग करेंगे दो जीरो से दो जीरो, नेक्स्ट दो जीरो से नेक्स्ट दो जीरो और नेक्स्ट दो जीरो से नेक्स्ट दो जीरो। क्या बचा, ये बचा सौ गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह। सबको आप मल्टीप्लाई करिए, वही आपका आंसर आएगा। ग्यारह का क्यूब यहाँ पे बना तो ग्यारह का क्यूब कितना होता है, तेरह सौ इकतीस, और हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना था तो तेरह इकतीस और जीरो जीरो, ये हमारा क्या होगा, वहां की जनसंख्या हो जाएगी। तो इस टाइप से आपको क्वेश्चन कवर अप करने हैं। अगला प्रश्न क्या है, एक गांव की वर्तमान आबादी चार हजार है, यदि आबादी पांच प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ती है तो दो से ही तीन बटा पांच वर्ष बाद आबादी कितनी हो जाएगी। काफी अच्छा प्रश्न है ये। यहाँ पे हम जब भी इस टाइप का कोई हमारे पास प्रश्न आता है हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो सीआई का फॉर्मूला होता है, एस I C I के चैप्टर का जो फॉर्मूला होता है, उस चैप्टर उस फॉर्मूले से जो है वो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। दो से ही तीन बटा पांच सालों के बाद गांव की जनसंख्या कितनी हो जाएगी। तो यहाँ पे फॉर्मूला भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं। जैसे हमने पिछला क्वेश्चन किया तो वहां पे हम लिखते हैं रेट डिवाइड बाय हंड्रेड और ऊपर आता है टाइम टी, तो उसी टाइप से हम लिखेंगे। और इसके लिए जो हमारी फर्स्ट फ्रैक्शन है उसको सॉल्व करने का एक यही हमारे पास एक मेथड है। टोटल जनसंख्या कितनी है, टोटल जनसंख्या है हमारे पास कितनी? चार हज़ार, ठीक है जी, चार हज़ार लिख लिया। उसके बाद है, आबादी कितनी बढ़ रही है? पाँच प्रतिशत की दर से बढ़ रही है। तो हमारे पास जो फॉर्मूला होता है वो ये होता है फॉर्मूला हमारे पास ये होता है सीआई का भी आप लगा सकते हैं, ये आगे हमारे पास population multiply by one plus rate upon hundred और ऊपर आता है टाइम टी, ऊपर आएगा हमारे पास टाइम टी। लेकिन जब कोई वैल्यू फ्रैक्शन में दी जाएगी तब आपको कैसे करना है, सेम आप यहाँ पे देखें, ये हमारी पॉपुलेशन आ गई चार हज़ार, ये आ गया वन प्लस रेट कितना दिया गया है पाँच परसेंट डिवाइड बाय हंड्रेड, पूरे साल कितने हैं, यहाँ पे बोला गया है दो सही तीन बटा पाँच, इसका मतलब दो साल क्या हैं पूरे हैं, दो साल क्या हैं हमारे पास पूरे हैं, तो दो सालों के लिए तो हमने कर दिया इसका क्या, स्क्वायर कर दिया, ठीक है। आगे मल्टीप्लाई किससे करेंगे, जब हमारे जो फ्रैक्शन वाले साल हैं उसको हम किस टाइप से लिखते हैं, एज इट इज लिखना है वन, आगे आएगा प्लस अपॉन में हंड्रेड ही आएगा, लेकिन जो हमारा रेट है उसको मल्टीप्लाई करना पड़ता है हमारी फ्रैक्शन के साथ। रेट पाँच है और फ्रैक्शन कितनी है तीन बटा पाँच, बस इस टाइप से आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। पाँच से पाँच आपका कैंसिल आउट हो गया, ये आपके पास आ गया चार हज़ार। यहाँ पे क्वेश्चन को आप सॉल्व करें, ये बनेगा एक सौ पाँच, डायरेक्ट मल्टीप्लाई का फॉर्मूला मैं लगाऊंगा। सो एलसीएम आपने ले लिया यहाँ पे, तो ये एक सौ पाँच बन गया, एक सौ पाँच और बटा सौ स्क्वायर है इसलिए कितनी बार लिखेंगे, दो बार लिखेंगे, और आगे कितना बनेगा हमारे पास ये सौ और तीन, एक सौ तीन बटा सौ, ये हमारा क्वेश्चन बना। इसको हम सॉल्व करेंगे कटिंग से, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट और एक जीरो से एक जीरो और कैंसिल आउट। अब इसको कट करेंगे, मल्टीप्लाई करिए आप यहाँ पर सभी वैल्यूज़ को, चार से हमारा सौ कट जाएगा कितनी बार, पच्चीस बार, और पाँच से हम इसको काटेंगे, पाँच से कट जाएगा ये हमारा इक्कीस बार और ये कट जाएगा पाँच बार, पाँच से ये भी कट जाएगा इक्कीस बार, हमारे पास बचा क्या, इक्कीस गुणा इक्कीस गुणा एक सौ तीन और नीचे कितना आ जाएगा दस आ जाएगा। तो इक्कीस को इक्कीस से आपने गुणा किया चार सौ इकतालीस और उसको एक सौ तीन से आप गुणा करें कितना आ जाएगा आपके पास, ये बन जाएगा पैंतालीस चार सौ तेईस, पैंतालीस चार सौ तेईस और नीचे है आपके पास दस, तो यहाँ पे लग जाएगा पॉइंट। तो यहाँ पर हमारे पास ये आंसर आएगा। वैसे पॉपुलेशन जब भी है वो हमारे पास पॉइंट में नहीं आती है, तो यहाँ पे चार हज़ार के बजाय जो है वो चालीस हज़ार होगा। तब अगर चालीस हज़ार करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास पैंतालीस चार सौ तेईस। लेकिन आप ध्यान में रखें कई बार आपके ऑप्शन में जो है वो नन ऑफ दीज का ऑप्शन भी दिया जाता है, तो उस तरीके से भी आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना आना चाहिए। अगला प्रश्न है, मोहन के गांव की आबादी इस समय कितनी है, वर्तमान में कितनी है? वर्तमान में है छह हज़ार सात सौ साठ, तो वो मैंने यहाँ पे लिख लिया। यदि उसमें चार प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि होती है तो दो साल पहले की जनसंख्या कितनी थी, ये आपको बोला है। दो साल अब क्या करना है, पहले की जनसंख्या आपको बतानी है। तो फिर से उसी मेथड से हम सॉल्व करेंगे जो हमने फॉर्मूला लिखा था, ए बराबर है पी और one plus rate upon hundred और ऊपर क्या आ जाएगा टाइम टी। इसी फॉर्मूले से हम सॉल्व करेंगे। वर्तमान की जनसंख्या कितनी है सिक्स सेवन सिक्स जीरो। अब पॉपुलेशन हमें निकालनी है, वो यहाँ पे लिख लिया वन प्लस रेट कितना है, रेट हमारे पास दिया है चार परसेंट, चार परसेंट और नीचे कितना आ जाएगा हंड्रेड और आगे बोला है कितने सालों के लिए, दो सालों के लिए, तो यहाँ पे आ जाएगा स्क्वायर।
इसको हम सॉल्व करेंगे यहाँ पर। चार से सौ कट जाएगा, पच्चीस आ गया हमारे पास, ये बनेगा सिक्स सेवन सिक्स ज़ीरो बराबर है पी, और यहाँ पे बनेगा पच्चीस और एक छब्बीस छब्बीस बटा पच्चीस बनेगा, इसका स्क्वायर बनेगा ये, छब्बीस बटा पच्चीस का स्क्वायर बना, ये बन जाएगा सिक्स सेवन सिक्स ज़ीरो बराबर में पी गुणा छब्बीस का स्क्वायर करेंगे सिक्स सेवेंटी सिक्स आएगा, पच्चीस का स्क्वायर करेंगे छः सौ पच्चीस आएगा। यहाँ से पी की वैल्यू को आपको कैलकुलेट करना है। अगर यहाँ पे वृद्धि की बात, अगर सॉरी यहाँ पे पूर्व की बात नहीं होती तो यहाँ पे ये वैल्यू जो है वो यहाँ पर लिखी जानी थी, लेकिन अगर पूर्व की बात है तो इसलिए हम पी को यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे। 625 आपका दूसरी तरफ चला जाएगा, six seven six zero multiply by छः सौ पच्चीस और नीचे आपके पास आ जाएगा सिक्स सेवेंटी सिक्स। ये आपका पूरा कट गया दस बार, तो जनसंख्या कितनी आ गई छः सौ पच्चीस और जीरो, छः हज़ार दो सौ पचास क्या होगी वहाँ की जनसंख्या होगी। तो इस मेथड से हमने इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लिया। अगला क्वेश्चन है आपके पास, एक कस्बे की जनसंख्या पहले साल पाँच प्रतिशत कम हुई, दूसरे साल आठ प्रतिशत बढ़ी और तीसरे साल दस प्रतिशत कम हुई। तो फिर से पहले वाला जो हमारा मेथड है उसी को हम करेंगे। यदि तीन वर्ष पूर्व वहां की जनसंख्या कितनी थी, पांच लाख थी। आपको बोला है तीन वर्ष पूर्व वहां की जनसंख्या कितनी थी, पांच लाख थी। तो तीन सालों के लिए बोला है, पहले साल पांच परसेंट, दूसरे साल आठ परसेंट और तीसरे साल दस परसेंट। तो पहले पांच लाख लिखेंगे हम, आ गया पांच, कितना हो गया ये, ये हो गया हमारे पास पांच लाख। पहले साल क्या हुआ, पहले साल पांच परसेंट कम हुई, सौ से पांच कम किया तो कहां पे पहुंच गए, पिचानवे पे पहुंच गए। पांच कम किया पिचानवे पे पहुंच गए। उसके बाद दूसरे साल में आठ वर्ष बढ़, आठ परसेंट बढ़ी, आठ बढ़ी तो एक सौ आठ पे पहुंच गए। सौ से कंपेयर करना है आपको, बढ़ने पे सौ ज्यादा, सौ से ज्यादा ले जाना है, कम होने पे सौ से कम करना है। तीसरे वर्ष दस कम हो गई, दस कमी कर दी तो कहाँ पहुंच गए, नब्बे पे पहुंच गए। कटिंग करेंगे, दो जीरो चार जीरो और कितनी है ये, चार जीरो एक दो तीन चार जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो, सारी की सारी जीरो कैंसिल आउट होगी। हमारे पास बचा पांच गुणा पिचानवे गुणा एक सौ आठ गुणा नौ। इन सभी को आप मल्टीप्लाई करिए, वही आपका क्या होगा, सही आंसर आएगा। तो आंसर मल्टीप्लाई करने पे आएगा four six one seven zero zero. ये जो है ये उस गांव की क्या होगी, कुल जनसंख्या होगी, four six one seven double zero. ये इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। ये हमने पॉपुलेशन वाले क्वेश्चन जो है वो डिस्कस किए सारे के सारे। अब इसके बाद जो है वो हम बात करेंगे इस टॉपिक में नंबर्स के ऊपर आधारित जो भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं उनको किस टाइप से हम सॉल्व करेंगे, नंबर के ऊपर बेस्ड हमारे परसेंटेज के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको हम डिस्कस करेंगे। One by one type to type हम क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। क्लासेस आपको कैसी लग रही है जरूर आप बताएं। एक संख्या का अस्सी प्रतिशत दूसरी संख्या के पचास प्रतिशत के बराबर है। एक कोई संख्या है उसका अस्सी प्रतिशत, तो ठीक है पहली संख्या हम ले लेते हैं, पहली संख्या आ गई, ये फर्स्ट नंबर आ गया, ठीक है। पहली संख्या का अस्सी प्रतिशत जिस तरीके से क्वेश्चन दिया है उसी तरीके से सॉल्व करेंगे। पहली संख्या का अस्सी प्रतिशत किसके बराबर है, दूसरी संख्या के पचास प्रतिशत के बराबर है। ये कोई दूसरी संख्या आ गई और इसके किसके बराबर है, पचास प्रतिशत के बराबर है, ठीक है जी। अब आगे बोला यदि दूसरी संख्या पहली संख्या का एक्स प्रतिशत है तो एक्स प्रतिशत का मान हमें क्या करना है, निकालना है।
पहले मैं क्या करूँगा यहाँ से, ये हंड्रेड से हंड्रेड डायरेक्ट कैंसिल आउट हो गया, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल आउट हो गया, तो पहली संख्या कितनी आ गई, पहली संख्या आ गई दूसरी संख्या का कितना, पाँच बटा आठ। ये तो इसी से हमने क्या किया, सॉल्व किया। आठ को क्या करूँगा मैं, इस तरफ ले जाऊँगा तो ये नीचे आ जाएगा, तो पाँच बटा आठ आ गया। अब मेरे को क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि जो दूसरी संख्या है वो पहली संख्या का क्या है, एक्स प्रतिशत है। जो दूसरी संख्या मतलब जो सेकंड वाला नंबर है, यहाँ पे लिखूँगा मैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग, जो दूसरी संख्या है वो पहली संख्या का कितना है, एक्स प्रतिशत है। ये चीज मैंने लिख दी। अब मैं क्या करूँगा, इस इक्वेशन की वैल्यू को यहाँ पर क्या कर दूँगा, भर दूँगा। पहली वाली वैल्यू को उठा के कहाँ भर दूँगा, दूसरे वाले नंबर पे भर दूँगा। तो मेरे पास यहाँ पे वैल्यू जो है वो क्या आएगी, दूसरी संख्या बराबर है, यहाँ पे इस पूरी की पूरी वैल्यू को इस पोजीशन पे हम भरेंगे तो क्या आ जाएगा, दूसरी गुणा पाँच बटा आठ गुणा एक्स परसेंट। एक्स परसेंट का मतलब होता है एक्स बटा सौ। अब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर क्या बनेगा, ये नीचे वाली सारी टर्में कहाँ जाएँगी, ऊपर चली जाएँगी, तो आ गया दूसरी संख्या गुणा आठ गुणा सौ और नीचे दूसरी संख्या पाँच, सेकंड नंबर और पाँच कहाँ चला जाएगा, नीचे, और यहाँ पे क्या बच गया, एक्स। दूसरी संख्या से दूसरी संख्या कैंसिल आउट, पाँच से सौ कटेगा कितना आ जाएगा मेरे पास, बीस। आठ को दो से करेंगे कितना आएगा, सोलह और एक जीरो। इसका मतलब है एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, एक्स की वैल्यू आएगी हमारे पास एक सौ साठ। तो इस तरीके से आपका क्वेश्चन जो है वो कई बार एलिमिनेशन मेथड से भी सॉल्व जो है वो हम कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, किसी संख्या का चार बटा पांच भाग उसके पैंसठ प्रतिशत से साठ अधिक है। ये आपको सारे के सारे प्रश्न इसी टाइप के बेसिक वाले पार्ट में भी कवर करवाए गए थे। अब देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, अधिक है। मैंने पिछले ही अभी क्लास में आपको बताया था, कम अधिक पास फेल हार जीत सारे के सारी चीजें क्या बताती हैं, अंतर को बताती हैं। मतलब कि क्या बताएँगी वो सारी वैल्यू डिफरेंस को शो करेंगी। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, डिफरेंस ही निकालना है। तो कोई एक संख्या है उसका चार बटा पांच भाग, कोई एक संख्या ले ली, कौन सी ले ली, एक्स ले ली, उसका कितना, चार बटा पांच भाग क्या है, उसके चार बटा पांच भाग तक एक लाइन खत्म होगी। अब उसके मतलब कि किसके, एक्स के पैंतालीस सॉरी पैंसठ प्रतिशत से साठ अधिक है। अब उसी का, उसी का क्या, एक्स का पैंसठ प्रतिशत देख लिया, और कितना अधिक है उससे, कितना अधिक है उससे, साठ अधिक है, तो बराबर में आएगा साठ, और दोनों का क्या निकालेंगे, डिफरेंस निकालेंगे। अगर इस मेथड से नहीं करना है तो एक और मेथड है, क्वेश्चन से ही हम अंडरस्टैंड करेंगे। कोई एक संख्या उसका चार बटा पांच ले लिया, एक्स का चार बटा पांच ले लिया, ठीक है, किसके बराबर है, उसी के पैंसठ प्रतिशत। अब उसी संख्या का, एक्स संख्या का कितना, पैंसठ प्रतिशत, ठीक है, उससे क्या है, साठ अधिक है, मतलब साठ ज्यादा है, तो ज्यादा के लिए क्या करते हैं, प्लस साठ करते हैं। अब इसी चीज को जब आप दोबारा से इसमें लिखेंगे सेम टू सेम आपके पास यही इक्वेशन बन जाएगी। तो ये इक्वेशन कहाँ से बनती है, जब कम अधिक हार जीत पास फेल बताया जाए तो डायरेक्ट आपको क्या करना है, उसका अंतर निकालना है, डिफरेंस करना है, मतलब कि दोनों को माइनस करना है। तो यहीं से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आपके पास बनेगा फोर एक्स, आपके पास बनेगा ये फोर एक्स अपॉन फाइव बराबर में ये बनेगा सिक्सटी फाइव।
सिक्सटी फाइव एक्स, ये बनेगा आपके पास सिक्सटी फाइव एक्स और अपॉन में आ जाएगा हंड्रेड और यहाँ पे है आपके पास प्लस के सिक्सटी। अब आप क्या करेंगे, एक्स वाली टर्म को एक तरफ ले जाएंगे या फिर जब आप कटिंग करेंगे तो डायरेक्ट आप कटिंग भी कर सकते हैं यहाँ पर। तो <clears throat> पाँच से आपका कट जाएगा, ये पाँच से कट जाएगा, ये आ जाएगा तेरह एक्स, पाँच से कट जाएगा तो आएगा बीस एक्स। अब दूसरी तरफ ले जाएंगे तो ये आपके पास क्या बना, चार एक्स बटा के पाँच माइनस के तेरह एक्स और बटा के बीस बराबर के कितने, साठ। अब यहाँ पे एलसीएम ले लिया हमने, कितना आ जाएगा, बीस को पाँच से करेंगे आ गया सौ, किसी भी मेथड से आप कर सकते हैं। उसके बाद बीस को चार से करेंगे, अस्सी एक्स माइनस के तेरह को पाँच से किया पैंसठ एक्स और बराबर के कितने, साठ। अस्सी में से पैंसठ हमारे चले जाएंगे तो कितने बच गए, पंद्रह, ये आ गया पंद्रह एक्स बटा सौ और बराबर के साठ। एक्स को यहीं पे रहने देंगे, पंद्रह ऊपर से कहाँ चला जाएगा, नीचे, और सौ यहाँ से गायब होके कहाँ जाएगा, ऊपर। तो पंद्रह से साठ कटा चार बार, चार को सौ से किया कितना आंसर आ गया, चार सौ। तो वो जो संख्या है, वो जो एक्स नंबर है वो क्या है हमारे पास, चार सौ है। तो इन दोनों मेथड से आप इस क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। अगला प्रश्न है संख्याओं से ही रिलेटेड प्रश्न है। एक संख्या का तीन बटा चार भाग उसके चालीस परसेंट से बारह अधिक है। फिर से उसी टाइप का क्वेश्चन, कोई एक संख्या ले ली, एक्स ले ली, उसका तीन बटा चार भाग, तीन बटा चार लिख लिया, उसके यानी कि एक्स के ही चालीस परसेंट से चालीस परसेंट लिख लिया, कितना ज्यादा है, बारह ज्यादा है। तो पहले x की वैल्यू आप निकालेंगे, ये आ जाएगा तीन एक्स बटा चार बराबर के एक जीरो से एक जीरो, दो बार कटा, पांच बार कटा, ये बन जाएगा आपके पास दो एक्स बटा के पाँच और प्लस के कितने, बारह। अब दो एक्स और पाँच को ले जाएंगे दूसरी तरफ, तीन एक्स बटा चार माइनस के दो एक्स बटा पाँच और बराबर के बारह। एलसीएम लेंगे, पाँच और चार का एलसीएम आएगा बीस, पाँच यहाँ आ जाएगा पंद्रह एक्स माइनस के आ जाएगा आठ एक्स बराबर के बारह। अब पंद्रह में से कितने जाएंगे, आठ चले गए, पंद्रह में से कितने चले गए, आठ चले गए, बचे कितने, सात, बराबर है बारह गुणा बीस, बीस हमने ऊपर ले गए, सात यहाँ से हटाएंगे, सात कहाँ चला जाएगा, नीचे चला जाएगा। अब इसका क्या निकालना है हमें, अब इसका निकालना है साठ प्रतिशत। तो x का हम क्या निकालेंगे, साठ प्रतिशत निकालेंगे। इसी x का साठ प्रतिशत निकालेंगे तो हम क्या लिख देंगे, साठ बटा सौ लिख देंगे। इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। अब आंसर बनता है हमारे पास दो जीरो से दो जीरो चली जाएंगी, हमारे पास कितना बचा, बारह गुणा बारह, यहीं पे मिस्टेक हुई है हमारे पास यहाँ पर, ठीक है ठीक है, यहाँ पर पॉइंट में हमारे पास आंसर जाएगा ये बारह गुणा बारह करेंगे एक सौ चवालीस और डिवाइड बाय आएगा सेवन, ये हमारा आंसर है। अगर पॉइंट में निकालना है तब आप इस क्वेश्चन को आंसर को पॉइंट में भी निकाल सकते हैं। अगला प्रश्न है हमारे पास, किसी संख्या का चौदहवां भाग बारह के बराबर है, कोई एक संख्या है उसका फोर्टीन्थ पार्ट कोई एक संख्या x ले ली, उसका कितना हिस्सा? चौदहवां हिस्सा मतलब चौदहवां हिस्सा का मतलब होता है एक बटा चौदह हिस्सा किसके बराबर है? बारह के बराबर है। तो उस संख्या का डेढ़ सौ प्रतिशत निकालना है तो पहले x निकालेंगे, संख्या निकालेंगे, ये चौदह नीचे से कहाँ चला जाएगा? ऊपर, और बारह को चौदह से कितना क्या करेंगे? गुणा करेंगे तो हमारे पास बन जाएगा वन सिक्सटी एट। 168 बन गया। अब इसी संख्या का क्या निकालना है हमने? एक सौ अड़सठ का ही क्या निकालना है? डेढ़ सौ परसेंट निकालना है, तो डेढ़ सौ बटा सौ। जल्दी से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। जो कटिंग होगी उसको कटिंग करेंगे, पाँच से कट जाएगा दो बार और पाँच से कट जाएगा कितनी बार? तीन बार। दो से हमारा ये कट जाएगा आठ और चार। अब एट्टी फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तीन से कितना आ जाएगा? चार तीन बारह और आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस। तो दो सौ बावन जो है वो इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? बिल्कुल सही आंसर रहेगा। आई होप आपको यहाँ तक प्रश्न जो है वो सारे के सारे क्लियर हो गए हैं। सो, हमारा ये जो था वो एक परसेंटेज का इंपॉर्टेंट सेशन था जिसमें हमने परसेंटेज के वन बाय वन सारे के सारे टाइप को जो है वो डिस्कस किया। जो भी हमारे परसेंटेज के जितने भी टाइप थे उनको हमने आज डिस्कस किया आपके सामने। आ, आप साथ साथ में जो है वो नोट्स आप बनाते चलें, तभी आपकी तैयारी जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से हो पाएगी। प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन आपको जो है वो Vijaypath Education ऐप में जो है वो आपको प्रोवाइड करवाए गए हैं। साथ में आपको नोट्स जो है वो भी आपको प्रोवाइड करवाए गए हैं पीडीएफ एंड नोट्स में, वहाँ से भी आप तैयारी करें और साथ साथ में आप हमारे साथ बने रहें। जल्दी ही एक और नई क्लास के साथ हम जुड़ेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।